जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों ये Realme 8 और Realme 8 में मई मंथ में एक Update Realme ने पुश किया है A.13। इस Update के बारे में हम यहाँ पर रिव्यू करेंगे, सारी कुछ जानकारी मैं इस Update के दूंगा। AnTuTu Benchmark स्कोर भी चेक करेंगे कि इस Update के बाद क्या आता है। वीडियो अच्छा लगे चैनल को SBSCRIBE जरूर से कर दीजिएगा, bell icon को भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दोस्तों Update का स्क्रीनशॉट मैंने पहले ही लेके रख लिया था। आप यहाँ पे देख सकते हो A.13 and जो Update साइज़ है वो 170 MB का था। और यहाँ पे दोस्तों जो Update कर लिया है मैंने डिवाइस में, आपको मैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर Update सेटिंग में जाके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जो Update है A.13 and यहाँ पे Update में आपको एंड्रॉयड सिक्योरिटी पेज मई 2021 का यहाँ पे मिल जाता है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे गेमिंग सेक्शन है, जो गेम स्पेस है उसे ज़्यादा इम्प्लीमेंट किया गया है। गेमिंग काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आपकी ऑप्टिमाइज़ हो जाएगी इस Update के बाद, यानी कि टोटली दोस्तों यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है और एक्सपीरियंस है गेमिंग का वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाएगा इस Update के बाद। एंड अगेन से दोस्तों यहाँ पे कैमरा सेक्शन में बहुत बड़ा यहाँ पे बग्स फिक्स Update दिया गया है, जिसमें यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रंट कैमरा जो सेल्फी कैमरा है उसकी इमेज क्लैरिटी को ऑप्टिमाइज़ किया गया है। साथ ही साथ जो रेयर कैमरा है उसमें अगर आप फूड वगैरह के सीन्स लेते हैं तो उसे भी यहाँ पे इफेक्ट के थ्रू ऑप्टिमाइज़ किया गया है। साथ ही साथ जो रेयर कैमरा है उसमें नॉर्मल मोड पे अगर आप इमेज लेते हैं तो उसकी भी क्लैरिटी को यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ किया गया है। एंड 64 मेगापिक्सल में इस Update से पहले अगर आपने फ़ोटोज़ ली होगी तो उसमें कुछ नॉइज़ देखने को मिला होगा, इस बग्स को यहाँ पे फिक्स किया गया है। अब यहाँ पे क्लियर फ़ोटो आप खींच सकते हो 64 मेगापिक्सल कैमरे से भी। इस Update के बाद दोस्तों जो वीडियो क्लैरिटी है, वीडियो रिकॉर्डिंग, वो भी यहाँ पे काफ़ी बेहतर हो गई है। एंड रेयर कैमरा में फ्लैश का कुछ इशू था, उसी की क्लैरिटी को भी यहाँ पे फिक्स किया गया। एंड कुछ थर्ड पार्टी ऐप्स थी जिसमें क्यूआर कोड का यूज़ होता था, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह। यहाँ पे क्यूआर कोड से रिलेटेड कुछ इशू था जिसे आप क्यूआर कोड अच्छे से स्कैन नहीं कर पाते थे। आफ्टर इस Update के बाद आप क्यूआर कोड इजीली स्कैन कर पाओगे। और डिस्प्ले में आप देख सकते हो यहाँ पे स्क्रीन ऑफ इशू था, इसे यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। चलिए दोस्तों कैमरा सेक्शन में जाके कुछ फ़ोटोज़ लेते हैं, कुछ वीडियोस लेते हैं, देखते हैं क्या यहाँ पे क्लैरिटी को ऑप्टिमाइज़ किया है। 64 मेगापिक्सल में मैं यहाँ पे फ़ोटो लेता हूँ, नॉर्मल मोड में भी फ़ोटो लेते हैं एंड वीडियो भी हम चेक करेंगे। तो ये जो है यहाँ पे नॉर्मल मोड पे मैंने फ़ोटो ली है, तो आप देख सकते हो क्लैरिटी को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया है। एंड ये दोस्तों 64 मेगापिक्सल कैमरे से ली गई है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा जूम मैं यहाँ पे कर रहा हूँ और क्लियरिटी आपको पहले के Update से बेहतर देखने को यहाँ पे मिलेगी। वीडियो क्लैरिटी को भी इम्प्रूव किया गया है। यहाँ पे हम एक वीडियो ले लेते हैं और यहाँ पे फोकसिंग का कुछ इशू था, अब आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे तरीके से ये फोकस हो रहा है। चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको वीडियो प्ले करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो पहले कुछ थोड़ा बहुत यहाँ पे इशू था फोकसिंग से रिलेटेड, अब यहाँ पे क्लियरली आप वीडियो इससे रिकॉर्ड कर सकते हो। फ्लैश लाइट से रिलेटेड कुछ इशू था फोकस के करने में, तो यहाँ पे फ्लैश में भी हम एक फ़ोटो यहाँ पे लेके देख लेते हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो ये फ्लैश यूज़ करके मैंने फ़ोटो ली है और यहाँ पे अगर मैं जूम करता हूँ तो आपको क्लियरिटी साफ-साफ नज़र आएगी। तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पे कुछ फीचर नहीं प्रोवाइड किया गया है। एक मोर में मुझे रेड डॉट दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि कुछ नया फीचर है, बट यहाँ पे डुअल व्यू वीडियो वाला फंक्शन है जो कि पहले भी यहाँ पे अवेलेबल था। तो दोस्तों यहाँ पे बस इतना ही है कि यहाँ पे जो कैमरे से रिलेटेड बग्स थे छोटे मोटे, इस बग्स को इस Update में फिक्स कर दिया गया है। एंड क्यूआर कोड से रिलेटेड स्कैनिंग इशू था, इस Update के बाद इस बग्स को यहाँ पे फिक्स किया गया है। अब आप यहाँ पे कोई भी थर्ड पार्टी ऐप जिसमें क्यूआर कोड यूज़ होता है ईजिली स्कैन कर पाओगे। दोस्तों यहाँ पे जो गेम स्पेस का वर्जन है आप देख सकते हो 4.1.35 है और इस Update के बाद यही गेम स्पेस आपको देखने को मिलेगा। और अगर मैं यहाँ पे फ़ोन मैनेजर ऐप के बारे में बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 8.5.8 वाला वर्जन मिलता है जिसमें एंटीवायरस क्लीनअप ऐप अभी भी नहीं है। चलिए दोस्तों फटाफट से AnTuTu Benchmark स्कोर भी चेक कर लेते हैं। आफ्टर C.13 Update यहाँ पे AnTuTu Benchmark स्कोर आप देख सकते हो 3,50,000। दोस्तों जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर और 3,50,000 का जो स्कोर है काफ़ी बेहतर यहाँ पे AnTuTu Benchmark स्कोर निकल के आया इस Update के बाद। तो मैं भी दोस्तों इस Update के बाद बग्स फिक्स हो गए हैं कैमरे से related and AnTuTu Benchmark score के साथ परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी देखने मिलेगी। अगर आपने इस Update को किया है comment सेक्शन में मुझे बताइएगा, कोई भी बग्स हो कोई भी प्रॉब्लम हो मुझे comment सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों घर पर रहिए, सेफ रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।